सच साहस सरोकार।
जी नमस्कार, मैं हूं गौरव श्रीवास्तव और आप हमारे साथ देख रहे हैं हमारा खास कार्यक्रम बात अपने देश की। इस कार्यक्रम में हम अलग-अलग मुद्दे भी छेड़ते हैं, अलग-अलग बात भी करते हैं, यहाँ पर हम कटाक्ष भी करते हैं, यहाँ पर हम आरोप भी लगाते हैं, यहाँ पर हम समाधान भी बताते हैं और यहाँ पर हम कुछ ऐसी बातों की चर्चा भी करते हैं, कुछ ऐसी योजनाओं की चर्चा भी करते हैं जिनका सीधा सरोकार जनता से है। क्योंकि हमारे कार्यक्रम का नाम बात अपने देश की है, इसलिए यहाँ पर हम देश के हित की बात करते हैं और जो बात, जो योजना, जो कार्य व्यवस्था या जो निर्णय देश की भलाई के लिए लिया जाता है उसको आम जनता तक पहुंचाना भी हमारा कार्यक्रम का मेन उद्देश्य भी है, मुख्य उद्देश्य है। तो आज जो हमारा बात करने के जो मुद्दा है वो मुद्दा नहीं बोलेंगे, एक योजना बोलेंगे और योजना का प्रभाव कहाँ तक बेहतर होगा इसकी भी हम इस कार्यक्रम के माध्यम से चर्चा करेंगे। यूं तो भारत की अगर बात करें तो भारत की साक्षरता दर है, अगर 2022 के आंकड़े की बात करें तो लगभग लगभग पुरुषों की दर की बात करें तो लगभग लगभग बयालीस परसेंट की बात करते हैं और अगर महिलाओं की साक्षरता दर की बात करते हैं तो लगभग लगभग पैंसठ दशमलव एक चार के लगभग महिलाओं की साक्षरता दर की बात करते हैं। और अगर हम देश के सबसे बड़े साक्षरता वाले राज्य की बात करें तो वहां पर सबसे बड़ा नाम आता है केरल का। केरल साक्षरता के मामले में सबसे आगे, कारण कि वहां पर लोग साक्षरता का अर्थ जानते हैं, वहां पर लोग लिटरेसी का अर्थ समझते हैं, वहां पर लोग साक्षर होने की उपयोगिता को जानते हैं, उस महत्व को जानते हैं, इसीलिए वहां की साक्षरता की दर सबसे ज़्यादा है। तिरानवे प्रतिशत हमारे देश में केरल की राज्य की जो है साक्षरता दर है। इस कार्यक्रम में सबसे बड़ी और जो हम चर्चा करने वाले हैं वो इसलिए महत्वपूर्ण है क्योंकि यहाँ पर हम चर्चा एक ऐसी व्यवस्था की, ऐसी ऐसी कार्य योजना की करने जा रहे हैं जिसके तहत आने वाले समय का व्यापक प्रभाव उस व्यवस्था का दिखने लगेगा। आज जो चर्चा का हमारा केंद्र बिंदु है वो है पीएम श्री स्कूल। जी हाँ, पीएम श्री यानी प्रधानमंत्री श्री स्कूल, श्री यानी शुरुआत, और जब हम शुरुआत करते किसी चीज़ की तो वो बहुत बेहतर की तरफ जाता है और श्री से तो हर चीज़ की शुरुआत बहुत बेहतर ही मानी जाती है। तो यहाँ पर जो हमारा आज का विषय का चर्चा बिंदु है वो है पीएम श्री स्कूल। और पीएम श्री स्कूल की जो कार्ययोजना है वो वर्तमान में मोदी सरकार द्वारा लाई जा रही है और सितंबर से इस योजना को शुरुआत करने की कार्य योजना है और सितंबर के तीसरे और चौथे हफ्ते में इसको व्यापक तौर से लागू कर दिया जाएगा।
आज हम अगर स्कूलों की बात करें तो हमारे यहाँ जो स्कूलों का जो एक मापदंड है वो दो तीन प्रकार का है। दो प्रकार नहीं बोले, तीन प्रकार का है। तीन प्रकार, तीन प्रकार अगर हम बताएं तो एक आता है आपका सरकारी स्कूल, दूसरा निजी स्कूल और तीसरा अंतर्राष्ट्रीय स्तर की व्यवस्थाओं वाला निजी स्कूल। क्योंकि निजी स्कूल में भी तमाम मायने हैं। निजी स्कूल वो जो एक व्यवस्थित ढांचे के अंतर्गत बनाया गया है और एक निजी स्कूल वो जिसमें कि बड़े-बड़े लोगों के बच्चे, बड़े-बड़े धनाढ्य लोगों के बच्चे पढ़ते हैं और ये स्कूल अच्छे इंफ्रा के साथ अंतर्राष्ट्रीय स्तर की व्यवस्था वाले हैं और इनको कई लोग तो इंटरनेशनल स्कूल में बोल लेते हैं। तमाम तरह के ऐसे स्कूलों में आपने नाम सुना होगा कि स्कूल के आगे इंटरनेशनल जरूर लगा होगा, कारण कि उन्होंने पर जो व्यवस्था है वो अंतर्राष्ट्रीय दर्जे की है। तो मैंने आपको तीन यहाँ पर प्रकार बताए, मापदंड बताए कि सरकारी स्कूल, निजी स्कूल और अति विशिष्ट वाले निजी स्कूल। क्योंकि हमारे देश में जो सरकार है वो सरकार का केवल एक सोचना है कि सभी के बीच एक व्यापक व्यवस्था लागू हो, एक ऐसी व्यवस्था लागू हो कि गरीब का बच्चा भी एक अंतर्राष्ट्रीय स्तर के स्कूलों में पढ़ सके, जिसके लिए लगातार देश के प्रत्येक राज्य में ये व्यवस्था लगाई जा रही है, लाई जा रही है कि वहाँ पर जो स्कूल है उनको निजी स्कूलों जैसी व्यवस्था में तब्दील किया जाए। व्यवस्था में केवल ये नहीं कि यहाँ पर फीस भरनी है या फीस का कोई प्रावधान नहीं है। यहाँ पर जो निजी स्कूलों में जो अच्छाइयाँ हैं, जो एक व्यापक इंफ्रा है, एक बेहतर लैब है, एक बढ़िया खेल का मैदान है, साफ सुथरे क्लासेज हैं और साफ सुथरा पानी और तमाम तरह की जो अच्छी व्यवस्था होती है वो निजी स्कूलों में होती है। उन्हीं स्कूलों की तर्ज पर सरकारी स्कूलों को अपग्रेड किया जा रहा है। तो ये व्यवस्था तो राज्य में चल रही है और लगातार इन व्यवस्थाओं के माध्यम से लोगों को और जो बच्चे हैं हमारे देश के जो भविष्य हैं उनको लाभान्वित किया जा रहा है। उत्तर प्रदेश में भी लगातार स्कूलों को अपग्रेड किया जा रहा है और मुख्यमंत्री द्वारा तो यहाँ पर पैसे भी दिए जा रहे हैं अभिभावकों के खाते में कि आप बस्ता, ड्रेस और जूते मोजे खरीद सकें। तो यहाँ पर शिक्षा को व्यापक स्तर पर बढ़ाने के लिए और साक्षर अभियान, एक समय में आपको बता दूं कि 2000 के सन 2000 के लगभग पहले देश में अलग प्रकार का साक्षरता अभियान चलाया गया था, जिसके तहत पूरे देश में साक्षरता को लेकर एक लहर चलाई गई थी और ये प्रयास किया गया था कि अधिक से अधिक लोग साक्षर हो सकें, क्योंकि साक्षर होने पर आप साक्षरता का अर्थ समझ सकेंगे, आप ज्ञानी हो सकेंगे, आपको पता चलेगा कि क्या गलत है, क्या बुरा है, हमको आगे कैसे बढ़ना है। पुरानी नीतियों को छोड़कर आप नई नीतियों के साथ आगे बढ़ेंगे। तो यहाँ पर साक्षर होना बहुत जरूरी है। उसी तर्ज पर जिस तरह से पुराने स्कूलों को अपग्रेड किया जा रहा है, पीएम श्री स्कूल और इस कड़ी में देश भर के लगभग लगभग पहले चरण में 15,500 स्कूलों को तैयार किया जाएगा। नए स्कूल नहीं तैयार होने हैं, जो स्कूल ऑलरेडी हैं, अभी वर्तमान में हैं, उन्हीं स्कूलों को देश के हर ब्लॉक में जो स्कूल है वहाँ पर चिन्हित किया जाएगा, उन स्कूलों को अपग्रेड किया जाएगा। उन स्कूलों में केवल निजी स्कूल नहीं बल्कि अंतर्राष्ट्रीय स्तर की निजी स्कूलों की व्यवस्था को यहाँ पर लागू किया जाएगा, जिसका सारा कारभार, जो सारा खर्चा है वो स्वयं केंद्र सरकार वहन करेगी। चाहे शिक्षकों की बात करें, चाहे इंफ्रा की बात करें, चाहे कॉपी किताबों की बात करें, सारी चीज़ों का जो खर्चा है, व्यय है, वो केंद्र सरकार वहन करेगी। और चूंकि स्कूल का नाम है पीएम श्री स्कूल, तो बुनियाद भी वैसी ही रखी जा रही है। अब सबसे बड़ी बात है कि स्कूलों में है क्या। स्कूलों में जो प्राइवेट स्कूलों में होता है, निजी लैब होती है, खेल का मैदान होता है, बेहतर क्लासरूम होते हैं, स्वच्छ पानी, स्वच्छ व्यवस्थाएं, एक स्वच्छ आवागमन, सुगम व्यवस्थाएं और एक मानसिकता कि हम एक बेहतर स्कूल में पढ़ रहे हैं, उस मानसिकता के आधार पे हमको जो सोच हमारी रहेगी वो व्यापक बनेगी। और जब एक साफ सुथरी और स्वच्छ जगह में कोई भी बालक बच्चा पढ़ाई करता है तो उसका जो सोच होती है उसी स्तर की आगे बढ़ती जाती है। जैसा कि आप देखते हैं कि निजी स्कूलों में जो निजी स्कूल हैं, बड़े-बड़े स्कूल हैं, अंतर्राष्ट्रीय स्तर के स्कूल हैं, वहाँ बच्चों की जो बौद्धिक स्तर है बहुत तेज़ी से बढ़ता है। वो कोई भी भाषा हो, चाहे अंग्रेजी भाषा की बात करें, चाहे हिंदी भाषा की बात करें, चाहे कंप्यूटर ज्ञान की बात करें, वो हर चीज़ में सक्षम होते चले जाते हैं, क्योंकि उनको शुरुआती स्तर से वो व्यवस्थाएं दी जाती हैं। जब आपको किसी कोई भी व्यवस्था प्रारंभिक स्तर से दी जाएगी तो निश्चित रूप से उस व्यवस्था से आप रूबरू हो जाएंगे और वो चीज़ आपको कंठस्थ भी होगी और आप उस चीज़ के साथ अपना जीवन यापन करते नजर आएंगे और आपका बौद्धिक स्तर भी उसी हिसाब से आगे बढ़ता नजर आएगा। तो यहाँ पर जो पीएम श्री स्कूल है, यहाँ पर 15,500 स्कूलों को चिन्हित किया जाएगा और उन स्कूलों को अपग्रेड किया जाएगा लैब के साथ। और देश के, मैंने आपको बताया, देश में ब्लॉक स्तर पर व्यवस्था की जा रही है, यानी प्रत्येक ब्लॉक में ये स्कूल होगा। और अभी तक ये केंद्रीय विद्यालय होते थे, केंद्रीय विद्यालय से अलग योजना है। इन योजना को हम केंद्रीय विद्यालय से समतुल्य नहीं करेंगे, ये केंद्रीय विद्यालय से अलग योजना है और यहाँ पर जो व्यवस्था है वो बिल्कुल अलग रहेंगी। जो केंद्रीय विद्यालय में भी एक स्तर तक आप चीज़ों को समायोजित कर पाए हैं, पर जो पीएम श्री स्कूल होंगे जिनका नाम ही देश के प्रधानमंत्री के नाम पर है, यानी प्रधानमंत्री श्री योजना। और जब योजना साकार होगी तो निश्चित रूप से हमारे देश के नौनिहालों को एक ऐसा, एक ऐसा भविष्य नजर आएगा जिसकी वो कभी कल्पना ही करते थे।
हमारे देश के वो अभिभावक जिनकी आज तक पहुंच निजी स्कूलों में नहीं होती थी, वो अभिभावक जो आजकल आज तक केवल निजी अंतर्राष्ट्रीय स्कूलों की केवल सोच रखते थे, वहाँ की फीस के, वहाँ के इंफ्रा को देखकर केवल मन में सपने सजोते थे कि, कि हमारा, हमारा जो है बच्चा यहाँ कैसे पढ़ सकता है, इतनी हमारी आमदनी नहीं है। उन सभी अभिभावकों के लिए एक वरदान साबित होने आ रही है पीएम श्री योजना। क्योंकि पीएम श्री योजना एक बात स्पष्ट करती है कि अगर हमारे देश में नौनिहाल किसी भी तबके का हो, चाहे वो गरीब हो, चाहे माध्यम हो, चाहे अमीर हो, अगर हम ऐसे स्कूल स्थापित कर रहे हैं, उनको अपग्रेड कर रहे हैं, तो इसका लाभ सभी दर्ज जो वर्गों को मिलना चाहिए। क्योंकि जो अमीर वर्ग है वो तो पैसे के माध्यम से अपने बच्चों को अच्छे अंतर्राष्ट्रीय स्तर की सुविधाओं वाले स्कूल में पढ़ा लेता है, पर जो गरीब वर्ग है, जो मध्यम वर्ग है, जो अब तक अपने बच्चों को उच्च स्तर वाले स्कूलों में नहीं पढ़ा पाता है, उनके लिए योजना है पीएम श्री स्कूल योजना। क्योंकि धर्मेंद्र प्रधान ने जून में इस योजना की बात कही थी और घोषणा की थी, उसके बाद सितंबर में योजना लागू की जाने वाली है। पहले चरण में 15,500 स्कूलों को चिन्हित किया गया है और इस योजना के माध्यम से जो हमारे देश के प्रधानमंत्री हैं नरेंद्र मोदी, उनका एक ही सपना है और सपना केवल ये है कि चाहे वो गरीब हो, चाहे मध्यम वर्ग हो, चाहे अमीर हो, अगर सभी वर्ग के लोग और अगर एक साथ एक उच्चतर व्यवस्था वाले स्कूल में पढ़ना, पढ़ना चाहते हैं, पढ़ सकते हैं, तो वो है पीएम श्री स्कूल। और ये प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की महत्वाकांक्षी योजनाओं में से एक है, क्योंकि उनका मानना यह है कि देश की व्यवस्थाओं पर, इंफ्रा पर, अच्छी सुविधाओं पर, अच्छी शिक्षण पद्धति पर और अच्छे स्तर की व्यवस्थाओं पर, शिक्षा नीतियों पर, शिक्षा व्यवस्थाओं पर अगर अमीर का भी हक है, मध्यम का भी हक है, तो गरीब का भी हक है और सभी वर्गों का समान अधिकार है। और यह अधिकार हमको देश का संविधान देता है। संविधान के हिसाब से सभी लोगों को समान अधिकार प्राप्त है और गरीब, गरीब जो वर्ग है उसके लिए इस तरह की योजना अपने आप में वरदान साबित होने वाली है। क्योंकि जब देश के प्रत्येक ब्लॉक में इस तरह का एक उच्चतर व्यवस्था वाला, अंतर्राष्ट्रीय स्तर की सुविधाओं वाला स्कूल बनेगा, तो जो कौशल विकास जैसी योजना है उनसे हमारा जो देश है वो किस तरह से कदम से कदम मिला के चलेगा, ये आने वाला भविष्य बताएगा। क्योंकि हम विश्वगुरु बनने की बात करते हैं, हम व्यवस्थित होने की बात करते हैं, हम विकास की बात करते हैं, और विकास तभी हो पाएगा जब हमारे देश के नौनिहाल अच्छी शिक्षा नीति के तहत बेहतर शिक्षा पद्धति को अपनाते हुए अपने पठन पाठन करते नजर आएंगे। जब उनका शिक्षक स्तर ऊपर होगा तो निश्चित रूप से वो आने वाले समय में बड़े-बड़े उद्देश्यों की प्राप्ति करते नजर आएंगे। क्योंकि देश में नौकरी के लिए नहीं, स्वरोजगार की भावना को जगाने की व्यवस्था भी यहाँ पर की जाएगी और तमाम तरह के कोर्सेज के माध्यम से यहाँ बच्चों को पढ़ाया जाएगा। क्योंकि स्कूलों में प्राइमरी से लेकर कक्षा बारहवीं तक व्यवस्था बनाई गई है, बहुत छोटे से लेकर बारहवीं तक। यानी यहाँ से जब आप निकलेंगे, चाहे वो कोई भी वर्ग का बच्चा हो, वो एक संपूर्ण शिक्षण पद्धति से कुशल होकर निकलने वाला विद्यार्थी होगा, जो कि आने वाले समय में स्वरोजगार की भावना को भी जीवंत करेगा और साथ ही साथ देश के विकास में कंधे से कंधे मिलाकर चलेगा। मैंने आपको बताया है कि 2050 के लगभग लगभग भारत की जो आबादी है, युवाओं की आबादी, वो 60 से 70 प्रतिशत होगी और ये विश्व में सबसे ज़्यादा होगी। तब हम विश्व गुरु बनने का सपना सजे हुए हैं वो पूरा हो सकेगा। तो यहाँ पर पीएम श्री स्कूल के माध्यम से एक बार स्पष्ट हो चुकी है कि सरकार का एक विजन है कि हमारे देश के सभी जो बच्चे हैं, जो गरीब वर्ग के बच्चे हैं या जो मध्यम वर्ग के बच्चे हैं, वो सभी उच्च शिक्षा पद्धति के साथ उच्च शिक्षा व्यवस्थाओं के वाले स्कूल में जाएं और भविष्य बनाएं, क्योंकि वो ही भारत के कर्णधार हैं। उन्हीं के जो कंधों पर भारत का भविष्य टिका हुआ है। कि भारत को अगर विश्व गुरु बनना है तो हमें अपने जो भविष्य के आधार हैं उनको बहुत संजीदगी के साथ उनका विकास कराना होगा, तभी वो हमारे विकास की धारा में आगे बढ़ पाएंगे। निश्चित रूप से इस योजना के माध्यम से सरकार बहुत अच्छा प्रयास करने वाली है और माना जा सकता है आने वाले समय में ये देश की सबसे बड़ी शिक्षण व्यवस्था योजना साबित हो। और जिस तरह से आज निजी स्कूलों का गोरख धंधा चलता नजर आ रहा है, उन स्कूलों पर जहां पर बड़े आदमी तो अपने बच्चे पढ़ा लेते हैं पर छोटा आदमी अपना बच्चा नहीं पढ़ा पाता है, गरीब वर्ग अपना बच्चा नहीं पढ़ा पाता है, ये योजना उन्हीं गरीब वर्ग के लोगों के लिए है, उन्हीं मध्यम वर्ग के लोगों के लिए है और ऐसी योजना का देश में लगातार क्रियान्वयन होना जरूरी है। मेरा मानना है कि अगर इस इस तरह की योजनाएं आगे वाले समय में और भी आती रहेंगी तो निश्चित रूप से हमारे देश की जो साक्षरता दर है वो बढ़ेगी और ख़ास तौर से ऐसी योजना से देश की जो आधी आबादी यानी महिला वर्ग यानी बच्चियों को भी लाभान्वित करना है। जब आप उनको लाभान्वित करेंगे तो हम बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ वाला जो अभियान है हमारा उसको साकार कर पाएंगे, क्योंकि जब पढ़ेगी बेटियां तभी तो आगे बढ़ेगी बेटियां। यहाँ बेटियों को लेकर चाहे बच्चे हों, चाहे बेटी हो, चाहे बेटा हो, यहाँ पर सभी को आगे बढ़ना है। और मेरा मानना यह है, मैं देश की जनता से यही अपील करना चाहूँगा कि पीएम श्री योजना में अपना अधिक से अधिक भागीदारी दिखाएं और जानें कि किस तरह से सरकार हमारे लिए बेहतर काम कर रही है, क्योंकि अगर आपका बच्चा एक बेहतर स्कूल में पढ़ेगा तो निश्चित रूप से उसका विकास भी बेहतर होगा, बौद्धिक स्तर से वो एक अलग नज़र आएगा और साथ ही साथ देश के पंद्रह हज़ार पाँच सौ शुरुआती चरण में उन स्कूलों का भी एक बेहतर कायाकल्प हो पाएगा जिनका अभी तक हम केवल केवल एक ऐसा स्तर देखते चले आए हैं जिससे हमको शायद खुद को भी शर्म महसूस होती है। इसलिए इस बेहतर स्तर को देखने हेतु हम भी लालान्वित हैं और मैं चाहता हूं कि जल्दी योजना कीर्तिमान के रूप में स्थापित हो और आने वाले समय में भारत को एक नई दिशा दृष्टि प्रदान करती नजर आए। तो आज की चर्चा में इतना ही। अगली बार फिर किसी नए मुद्दे के साथ होगी मुलाकात। तब तक के लिए मुझे यानी गौरव श्रीवास्तव दीजिए इजाजत। नमस्कार।
कुछ भाव पुष्प।